हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम chapter number one my body का ई पार्ट सोल्व करेंगे। ई पार्ट जो है वो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, why do bones have joint. First question में हमें पूछा गया है कि बोन्स में जॉइंट्स क्यों होते हैं। तो इसका आंसर आएगा, joint is a place where two bones meet. इसका मतलब हुआ कि जॉइंट जो है वो एक ऐसा प्लेस या एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर दो बोन्स आपस में मिलती हैं। They make the skeleton flexible. और ये जो जॉइंट्स होते हैं ये हमारे स्केल्टन को फ्लेक्सिबल बनाते हैं। Without them movement would be impossible. और जॉइंट्स के बिना जो है वो बॉडी की मूवमेंट इम्पॉसिबल होती है। और joints allow our body to move in many ways. और ये जो जॉइंट्स होते हैं इनकी वजह से ही हमारी बॉडी अलग-अलग तरीके से मूव कर पाती है। नेक्स्ट है बच्चों question number second, why is our backbone made up of many small vertebrae instead of having one straight long bone. Second question में हमें पूछा गया है कि हमारी जो बैकबोन होती है वो बहुत सारे छोटे-छोटे स्मॉल वर्टेब्रा से मिलकर क्यों बनी होती है, क्यों वो एक लॉन्ग स्ट्रेट बोन की तरह नहीं हो सकती है। तो इसका आंसर आएगा, our backbone made up of many small vertebrae instead of having one straight long bone because these small bones provide flexibility to our back. इसका मतलब हुआ कि हमारी जो बैकबोन है वो छोटे-छोटे स्मॉल वर्टेब्रा से मिलकर इसीलिए बनी होती है क्योंकि ये जो छोटी-छोटी स्मॉल बोन्स होती हैं ये हमारी बैक को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती हैं। नेक्स्ट है बच्चों question number third, why is bone marrow known as the factory for making blood cells. बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमें पूछा गया है कि बोन मैरो जो है उसको ब्लड सेल बनाने की फैक्ट्री क्यों बोला जाता है। तो इसका आंसर आएगा, blood cells are manufactured inside the bone marrow. इसका मतलब हुआ कि जो ब्लड सेल्स हैं वो बोन मैरो के अंदर बनते हैं। Therefore bone marrow is known as the factory for making blood cells. इसीलिए जो है वो बोन मैरोज को ब्लड सेल बनाने की फैक्ट्री बोला जाता है।
नेक्स्ट है बच्चों question number 4, how does a ball and socket joint work. Question number 4 में हमें पूछा गया है कि बॉल एंड सॉकेट जॉइंट जो है वो किस तरह से वर्क करता है। तो बच्चों इसका आंसर आएगा in ball and socket joint one bone which has ball like end fits into the hollow socket of another bone which provide the round movement of bone. इसका मतलब हुआ बच्चों कि जो आपकी बॉल एंड सॉकेट जॉइंट होती है वो बेसिकली दो बोन से मिलकर बनी होती है, जिसमें से एक बोन जो है उसका एंड बॉल की तरह होता है और दूसरी जो बोन है उसका एंड जो है वो होलो सॉकेट की तरह होता है। फिर उसके बाद क्या होता है बच्चों, वो बोन जिसका एंड बॉल की तरह था वो दूसरी बोन जिसका एंड होलो सॉकेट की तरह था उसमें फिट हो जाती है। फिर फिट होने के बाद यहाँ पर एक नया जॉइंट बनता है और यही जो जॉइंट है वो उस बोन को राउंड मूवमेंट जो है वो प्रोवाइड करता है। और बच्चों ये जो आपकी बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है ये आपके शोल्डर में पाई जाती है। नेक्स्ट है बच्चों question number 5, dogs and bats are also mammals like us. How does our sense of smell compared with that of dog and our sense of hearing with that of bat. बच्चों क्वेश्चन नंबर 5 में हमें पूछा गया है कि डॉग्स एंड बैट जो हैं वो भी हमारी तरह ही मैमल्स हैं, तो हम अपनी स्मेल की सेंस को और हेयरिंग की सेंस को कैसे कंपेयर करेंगे डॉग्स और बैट के साथ। तो बच्चों इसका आंसर आएगा dog have a highly developed sense of smell with compare to us. Also bat have a special power to hear highly pitch sound but we can't. इसका मतलब हुआ बच्चों कि जो डॉग्स हैं उनके पास हाईली डेवलप्ड सेंस होती है स्मेल करने की, और उसी तरह से जो बैट्स हैं उनके पास भी स्पेशल जो पावर होती है कि वो हाईली पिच साउंड को सुन सकते हैं। पर बच्चों ये दोनों ही जो सेंस हैं वो इंसानों में नहीं पाई जाती हैं। तो बच्चों यही बेसिक डिफरेंस था डॉग्स और बैट का इंसानों की सेंस ऑफ स्मेल और सेंस ऑफ हियरिंग के बीच में। नेक्स्ट है बच्चों question number 6, do you breathe even when you are sleeping, give reason for your answer. बच्चों क्वेश्चन नंबर 6 में हमें पूछा गया है कि क्या हम जब सो रहे होते हैं तब भी ब्रीद करते हैं, और हमें जो है वो अपने आंसर का रीज़न भी बताना है। तो बच्चों इसका आंसर आएगा Yes, we breathe even when we are sleeping. इसका मतलब हुआ बच्चों कि जब हम सो रहे होते हैं तब भी हम ब्रीद करते हैं, because breathing is a continuous process. क्योंकि बच्चों जो ब्रीदिंग है वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, मतलब लगातार चलने वाला प्रोसेस है। So if this process stops more than 2 minutes we can die. इसीलिए बच्चों अगर हम ब्रीदिंग को 2 मिनट से ज़्यादा तक रोक कर रखते हैं तो हम जो हैं वो मर सकते हैं।